हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सबको आसानी से क्लियर करने वाला हूं जनन और laingik janan aur alaingik janan. तो गाइस यहां पर आप बस ध्यान दीजिएगा। तो आइए इसको अब हम समझ ही लेते हैं। तो भाई साहब आप सबको आसानी से दिख रहा है जनन, ओके। तो भाई साहब इंग्लिश में इसको कहते हैं रिप्रोडक्शन। यहां तक आपको क्लियर रहा होगा गाइस। आसानी से मैंने क्या लिख रखा है कि अपने ही जैसा कोई भी जीव जीवों को जन्म देते हैं तो यही प्रक्रिया हमारा जनन कहलाता है। जी हाँ साथियों, जनन आपको बस आसानी से ख्याल रखना है कि अपने ही जैसा कोई भी जीव होगा, या हम हो कि आप हो या बकरी हो, गाय हो, भैंस हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एग्जाम्पल में ले रखा है, क्या है कि गाय, भैंस, बकरी, मनुष्य, पेड़ पौधे आदि, और आप ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर परिभाषा क्या कह रहा है कि अपने ही जैसा कोई भी जीव जीवों को जन्म देते हैं तो यही हमारा क्या कहलाता है, जनन। एग्जाम्पल के लिए भाई साहब गाय आप जानते होंगे, और गाय अपने ही जैसा शिशु का जन्म देता ही है, और भैंस, बकरी, मनुष्य और पेड़ पौधे आप आसानी से समझ सकते हैं। तो जनन के बारे में आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा? अगर आ गया हो तो चलिए अब आगे की चीज़ों को सीखते हैं। आप सब आसानी से देख पा रहे हैं laingik janan, बस ध्यान दीजिएगा, आसान है, बस कुछ नहीं है। यहाँ पर laingik janan लिखा हुआ है, इसे इंग्लिश में कहते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ओके गाइस, आसानी से मैंने लिख रखा है कि यह वह प्रक्रिया है जिसमें नर और मादा को मिलने पर बच्चे जन्म लेते हैं, तो यही हमारा लैंगिक जनन कहलाता है। आपको अभी नहीं आया होगा। यहाँ पर कह रहा है कि यह वह प्रक्रिया है जिसमें नर और मादा, नर समझे तो आप इजीली समझेंगे तो पुरुष, और मादा यानी समझिए महिला। ओके, तो भाई साहब इजी वे में देख सकते हैं, मैंने एग्जाम्पल में ले रखा है मनुष्य। अब मनुष्य जो है उसमें नर और मादा दोनों आ जाते हैं। तो भाई साहब नर और मादा को मिलने पर जैसे ही जो बच्चे जन्म लेंगे तो यही हमारा प्रक्रिया ही क्या कहलाएगा, laingik janan. तो आसानी से आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं मनुष्य, कुत्ता, गाय, भैंस, बकरी और मुर्गी, ये सब हमारे लैंगिक जनन में आते हैं। ये सब लैंगिक जनन में क्यों आते हैं? क्योंकि ये सब की ये सब में जीवों को जन्म देने के लिए हमें नर और मादा दोनों का होना ज़रूरी है, ठीक है। तो लैंगिक जनन में आपको आसानी से ख्याल रखना है कि नर और मादा रहेंगे तभी बच्चे जन्म होंगे। तो यही प्रक्रिया ही हमारा क्या कहलाएगा, लैंगिक जनन। तो आप एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है मनुष्य, तो यार मनुष्य में आप समझ सकते हो लड़का और एक लड़की दोनों आपस में मिलते हैं तो यार एक बच्चे का जन्म होता है, वो हमको समझाने की ज़रूरत नहीं है, वो आप समझ सकते हैं। तो लैंगिक जनन में आप आसानी से समझ सकते हैं। ओके, तो laingik janan आपको अगर आ गया हो तो चलिए अब हम समझ ही लेते हैं alaingikjanan. ओके, यहाँ पर आप सबको क्लियरली दिख रहा है alaingikjanan. ओके, alaingikjanan जिसे इंग्लिश में कहते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ओके, तो मैंने यहाँ पर क्या लिख रखा है समझिए कि वह विधि जिसमें सिर्फ एक कोशिकीय जीव, अब आ जाता है बात एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय जीव का मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। यहाँ पर आई एक बटन आया होगा, इस पर आप क्लिक कीजिए और देख लीजिए, ठीक है। और बशर्ते अब यहाँ पर मैं समझा ही दे रहा हूँ। देखिए कह रहा है कि वह विधि जिसमें सिर्फ एक कोशिकीय जीव अपने जैसे जीवों को जन्म देते हैं, तो यही हमारा क्या कहलाता है, alaingikjanan. और हाँ साथ ही इनमें नर और मादा की ज़रूरत नहीं होता है। अभी भी आपने लैंगिक जनन में देखा नर और मादा दोनों की ज़रूरत होती है, लेकिन इसमें नर और मादा की ज़रूरत नहीं होता है, केवल एक ही रहेंगे तो काम चल जाएगा। तो भाई साहब यहाँ पर परिभाषा मैंने लिख रखा है कि वह विधि जिसमें सिर्फ एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय जीव कहने का मतलब ये है कि एक ही कोशिका से बना होगा। जी हाँ भाई साहब, एक कोशिकीय जीव यानी समझिए उसमें एक ही कोशिका होगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने ले रखा है अमीबा। अमीबा हमारा क्या है, एक कोशिकीय जीव है, इसमें नर और मादा की जरूरत नहीं होगा, केवल एक ही रहेगा तो काम चल जाएगा। तो ऐसे जनन ही हमारे क्या कहलाते हैं, alaingikjanan. और alaingikjanan कौन कौन करते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ले रखा है अमीबा, ईस्ट, यूग्लीना, पैरामीशियम, क्लेमाइडोमोनास जीवाणु आदि। नाम थोड़ा कठिन है पर आसान है, और हाँ आपको आसानी से आया कि नहीं आया। alaingikjanan में सिर्फ यही ख्याल रखना है कि नर और मादा की ज़रूरत नहीं होता है और इसमें केवल एक कोशिकीय जीव अपने जैसे बच्चों का जन्म देते हैं, ठीक है। तो alaingikjanan आपको क्लियरली आ गया होगा, अगर नहीं आया होगा तो आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और हो सके तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।